हेलो दोस्तों दोस्तों कैसे हो आप सब? आपका भाई हाजिर है नई वैकेंसी के साथ। जैसा कि आपने थंबनेल में देखा है कि आज की जो अपॉर्चुनिटी आ रखी है वो आ रखी है npcil की तरफ से, मतलब कि nuclear power corporation of India limited की तरफ से। यहाँ पे बहुत ही बढ़िया अपॉर्चुनिटी निकाली गई है और ये जो अपॉर्चुनिटी यहाँ पे जो Notification जारी किया गया है वेबसाइट पे, वो आज ही के दिन यहाँ पे Notification सुबह ही जारी किया गया है। तो मैं आप सभी लोगों के लिए यहाँ पे वीडियो बना रहा हूँ और लेके आया हूँ। वीडियो को बस पूरा देखना है, कौन कौन अप्लाई कर सकता है, क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया रहेगा, इवन अपने को कैसे अप्लाई करना है स्टेप बाय स्टेप, सारी चीज़ों के बारे में बात करेंगे। बस वीडियो को बिना स्किप किए पूरा देखना है। फ्रेशर कैंडिडेट अप्लाई कर सकता है। अगर आप इंडिया में किसी भी स्टेट से बिलोंग करते हैं तो आप इस फॉर्म को भर सकते हैं। और सबसे बढ़िया बात यह है कि फॉर्म फीस यहाँ पे जीरो रुपये है, मतलब कि यहाँ पे आपको एक रुपया भी पे नहीं करना, फ्री का ये फॉर्म अप्लाई रहने वाला है। तो आप जरूर अप्लाई करिए। अगर आपकी कैटेगरी कोई सी भी है, general, OBC, SC, ST, तो भी आपको यहाँ पे एक रुपया पे नहीं करना, फ्री का रहेगा फॉर्म। अप्लाई करने के प्रोसेस के बारे में भी बात करेंगे, तो वीडियो को ध्यानपूर्वक देखना बिना स्किप किए। तो शुरू करने से पहले अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया मेरे भाई तो लाइक कर देना। जब भी वीडियो को लाइक करते हैं तो हमको मोटिवेशन मिलता है ऐसी बेहतरीन वीडियो बनाने का, और ये वीडियो ऑटोमेटिकली उन लोगों तक पहुंच जाती है जो कि एलिजिबल रहने वाले। और यहाँ पे जो आपका लाइक का टारगेट रहेगा 400 प्लस आपको लाइक करवा देना, अपने दोस्तों में वीडियो को शेयर कर देना। जब भी वीडियो शेयर करते हैं तो अच्छा लगता है, एक मोटिवेशन मिलता है, तो शेयर कर देना बिना कंजूसी के। कमेंट बॉक्स में आपको अपनी ब्रांच को मेंशन कर देना है, ट्रेड को मेंशन कर देना है। अगर आपने आईटीआई किया तो आप अपने ट्रेड को जरूर से मेंशन करें, और अगर आपने बी बीटेक या डिप्लोमा कर रखा है तो आप अपनी ब्रांच को मेंशन करें, ताकि आने वाली जॉब्स अपडेट आपकी ब्रांच और आपके ट्रेड से रिलेवेंट आपको देखने को मिले और इनडायरेक्टली आप सभी को फायदा हो। और डिस्क्रिप्शन में कुछ लिंक्स प्रोवाइड करवा रखे हैं, Telegram चैनल का, व्हाट्सएप ग्रुप का, लिंक्डइन का, इंस्टाग्राम का, फेसबुक ग्रुप का, तो जल्दी से जाके उन लिंक्स को ज्वाइन कर लेना। वहाँ पे आपको प्रीमियम टाइप की जॉब का अपडेट देखने को मिल जाएगा, और जो जो मैं यूट्यूब पे पोस्ट नहीं कर पाता उसका अपडेट मैं वहाँ पे दे देता हूँ, तो जल्दी से ज्वाइन कर लेना। फ्री ऑफ कॉस्ट आपको सर्विस प्रोवाइड करवाई जा रही है लाइफ टाइम वैलिडिटी के साथ। तो शुरू करने से पहले अगर आप हमारे इस चैनल पे नहीं हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, पास में जो घंटी वाला आइकन है उसको दबा दें, ताकि आपको नेक्स्ट वीडियो का Notification सबसे पहले मिल पाए। और आपका भाई इस चैनल पर इंजीनियरिंग जॉब अपडेट लाता रहता है, तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। चलिए शुरू करते हैं। जैसा कि आप स्क्रीन पे देख पा रहे हैं, Notification डाउनलोड हो चुका है। अप्लाई प्रोसेस के बारे में बात कर लेते हैं। जो जो स्टेप्स बता रहा हूँ उन स्टेप्स को आपको फॉलो करना है, स्किप मत करिएगा वीडियो को, नहीं तो स्टेप समझ में नहीं आएगा। तो यहाँ पे जो अपॉर्चुनिटी निकाली गई है वो निकाली गई है npcil की तरफ से, nuclear power corporation of India limited की तरफ से। यहाँ पे कैंगा स्थल के लिए, कैंगा साइट के लिए यहाँ पे वैकेंसी को निकाला गया, एक अपॉर्चुनिटी को निकाला गया। बेसिकली यहाँ पे जो अपॉर्चुनिटी रहेगी वो आईटीआई वाले कैंडिडेट के लिए रहने वाली है। अगर कोई बी बीटेक डिप्लोमा कैंडिडेट देख रहा है वीडियो को तो स्किप कर देना। कमेंट बॉक्स में आप अपनी ब्रांच मेंशन जरूर कर देना, ताकि आने वाली जॉब्स अपडेट आपकी ब्रांच से रिलेटेड ही आपको देखने को मिले, ठीक है। और जाने से पहले वीडियो को लाइक जरूर करके जाना, मैंने आपको शुरुआत में यहाँ पे बता दिया। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि आपका लिए अप्रेंटिसशिप प्रोग्राम निकाला गया है। अब अप्रेंटिसशिप और, और इंटर्नशिप में क्या डिफरेंस रहता है? अप्रेंटिसशिप हम तब करते हैं जब हमारा बी बी टेक डिप्लोमा या I T खत्म हो जाता है उसके बाद, ठीक है। और इंटर्नशिप हम कभी भी कर सकते हैं, चल रहा है तभी भी कर सकते हैं, हमारा ग्रेजुएशन या फिर डिप्लोमा या फिर I T I या फिर उसके बाद भी हम अप्रेंटिस इंटर्नशिप कर सकते हैं।
ठीक है, यहाँ पे एडवर्टाइजमेंट नंबर दे रखा है और ये आज के दिन यहाँ पे निकाला गया है। एडवर्टाइजमेंट नंबर देख सकते हैं। और जो ऑनलाइन एप्लीकेशन स्टार्ट होने वाला है वो यहाँ पे ट्वेंटी नाइन छः दो हज़ार बाईस से ये स्टार्ट हो चुका है और लास्ट डेट इसका रहेगा इकतीस सात दो हज़ार बाईस, यहाँ पे इसका लास्ट डेट रहने वाला है। उससे पहले पहले आपको अप्लाई कर देना है। अप्लाई प्रोसेस के बारे में भी बात करेंगे तो यहाँ पे जो ट्रेड एलिजिबल है उसके बारे में बात कर लेते हैं। फिटर एलिजिबल है, टर्नर एलिजिबल है, मैकेनिक्स एलिजिबल है, इलेक्ट्रीशियन एलिजिबल है। अगर आपने यहाँ पे वेल्डर में कर रखा है गैस वेल्डिंग के अंदर तो भी आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। काफ़ी बढ़िया वैकेंसी आपको यहाँ पे देखने को मिलेगी। इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक एलिजिबल है, ड्राफ्टमैन सिविल एलिजिबल है, सर्वेयर एलिजिबल है। तो यहाँ पे आपकी वैकेंसी आपके अकॉर्डिंग यहाँ पे दे रखी है। जो टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी है 75 टोटल नंबर ऑफ अपॉर्चुनिटी निकाली गई है। एक साल का आपके यहाँ पे ट्रेनिंग प्रोग्राम रहने वाला है। एक साल के बाद आपके यहाँ पे सर्टिफिकेट देके यहाँ पे आपका सर्टिफिकेट आपको मिल जाएगा। ठीक है, अगर आपने एनसीवीटी से या एससीवीटी से कर रखा है आईटीआई तो आप अप्लाई कर सकते हैं। ये सारे ट्रेड आप देख सकते हैं, लाइक यहाँ पे ITI fitter, ITI turner, ITI mechanics, ITI electrician, welder में कर रखा है, इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक में कर रखा है, या फिर अगर आपने ड्राफ्टमैन में कर रखा है सिविल में, या फिर आईटीआई आपने सर्वेयर में कर रखा है तो आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। और यहाँ पे गवर्नमेंट नॉर्म्स के अकॉर्डिंग यहाँ पे एज रिलैक्सेशन बिल्कुल दिया जाएगा। बात कर लेते हैं एज क्राइटेरिया की, आ ही चुका है तो अठ चौदह साल कम से कम आपकी एज होनी चाहिए, मैक्सिमम आपका ट्वेंटी फोर ईयर होना चाहिए। और इकतीस आप देख सकते हैं सात दो हज़ार बाईस के अकॉर्डिंग यहाँ पे एज, एज फाइनलाइज की गई है, मतलब कि इकतीस सात और दो हज़ार बाईस के अकॉर्डिंग आपका एज लिया जाएगा। ठीक है, मैक्सिमम आपकी चौबीस साल एज रिलैक्सेशन बिल्कुल दिया जाएगा, जो कि आप देख सकते हैं ओबीसी कैटेगरी को तीन साल का और एससी एसटी कैटेगरी को यहाँ पे पाँच साल का एज रिलैक्सेशन दिया जाएगा, जो कि गवर्नमेंट नॉर्म्स के अकॉर्डिंग रहता है। और यहाँ पे मैं आपको एक चीज़ बता देता हूँ कि यहाँ पे आपका फिजिकल स्टैंडर्ड भी मांगा गया है, तो आपकी हाइट देख सकते हैं 137 सेंटीमीटर, वेट आपका 25.4 केजी आपका होना चाहिए। जो आपका चेस्ट का फुलाव है उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे आप देख सकते हैं। आपका विजन के बारे में भी यहाँ पे बताया गया है, आपकी आई साइट थोड़ा सा यहाँ पे इसके अकॉर्डिंग आप देख सकते हैं। ठीक है, अब बात कर लेते हैं यहाँ पे कुछ और इंपॉर्टेंट पॉइंट के बारे में, जो कि आप सभी लोगों के लिए यहाँ पे इंपॉर्टेंट रहेंगे। जिन्होंने एक साल का आईटीआई किया उनको मिलेगा स्टाइपेंड सात हज़ार सात सौ रुपये, और जिन्होंने दो साल का आईटीआई किया उनको मिलेगा आठ हज़ार आठ सौ पचपन रुपये, अप्रॉक्स नौ हज़ार रुपये आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा फॉर ए डिप्लोमा फॉर ए दो दो साल का आईटीआई वालों को। और जिन्होंने एक साल का आईटीआई किया उनको अप्रॉक्स आठ हज़ार रुपये देखने को मिलेंगे, जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। और जिन्होंने पहले कभी आईटीआई अप्रेंटिसशिप कर रखा है वो यहाँ पे अप्लाई नहीं कर सकते, ध्यान रखना। पहले अगर आपने अप्रेंटिसशिप किया है तो आप यहाँ पे एलिजिबल नहीं रहेंगे। आपकी एक बार ही अप्रेंटिसशिप होती है आपका जो भी एजुकेशन के अंदर, तो इस चीज़ का ख्याल रखें। जो आपका यहाँ पे जो आपका ट्रेनिंग सेंटर रहेगा वो आप यहाँ पे देख सकते हैं। आपका जो कर्नाटका डिस्ट्रिक्ट का ट्रेनिंग सेंटर आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। अब बात कर लेते हैं कुछ और इंपॉर्टेंट पॉइंट के बारे में कि यहाँ पे आपको अप्लाई कैसे करना है। अप्लाई प्रोसेस के लिए मैं आपको बताना चाहता हूँ कि डायरेक्ट मैं आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कराऊंगा, आपको डायरेक्ट उस पर क्लिक करके अप्लाई कर देना है। फीस यहाँ पे जीरो रुपये, आपको एक रुपये भी पे नहीं करना है, फ्री का ये फॉर्म रहने वाला है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं पूरा अप्लाई प्रोसेस यहाँ पे उन्होंने पहले से ही मेंशन कर दिया, तो आप इसको अच्छे से चेकआउट कर लेना।
यहाँ पे ये सारी चीज़ें का ध्यान रखना कि फोटोग्राफ आपका 10 के बी से लेकर 50 के बी के बीच में होना चाहिए और जो आपके सिग्नेचर है वो 10 के बी से 20 के बी के बीच में यहाँ पे होने चाहिए और डायमेंशन उन्होंने यहाँ पे मेंशन किया है, तो आप इसको इस चीज़ का ख्याल रखते हुए ही सारा सब कुछ करना है। और ये सारे डॉक्यूमेंट आपका दसवीं का सर्टिफिकेट, आपका आईटीआई का सर्टिफिकेट, आईटीआई में जितने भी मार्क्स बने उसका सर्टिफिकेट, ये सारे अगर आप E W S, O B C, S C, S T category में आते हैं तो उसका सर्टिफिकेट आपको यहाँ पे लगा देना है, ठीक है। अप्लाई लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अगर आप चाहते हैं कि मैं आपके लिए अलग से अप्लाई के प्रोसेस पे वीडियो बनाऊँ तो कमेंट बॉक्स में लिख देता हूँ, मैं आपके लिए जल्दी से वीडियो लेके आ जाऊँगा। तो मेरे भाई आज के लिए बस इतना ही। वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा उन लोगों तक जिनको जॉब की नीड, एंड कमेंट करके जरूर बताना कि आप कौन सी जॉब सर्च कर रहे हैं ताकि वो जॉब आपके लिए हम ला सके। And WhatsApp, Telegram, LinkedIn, Facebook से जुड़ने के लिए हमने डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा है, आप डायरेक्टली वहां पर क्लिक करके ज्वाइन कर सकते हैं। ऑल द वेरी बेस्ट, जय हिंद।